स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। बीएसएफ की तरफ से रेडियो ऑपरेटर और रेडियो मैकेनिक की पोस्ट आई थी वैकेंसी, जिसमें हेड कांस्टेबल रेडियो ऑपरेटर और रेडियो मैकेनिक था, जिसमें अगर आप आईटीआई पास आउट हैं या आपने ट्वेल्थ पास आउट किया फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ के साथ, तो आप इसमें एलिजिबल थे अप्लाई करने के लिए। तो आईटीआई के डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड भी इसमें एलिजिबल हैं, आप देख सकते हैं। ITI certificate radio and television में, इलेक्ट्रॉनिक्स में, कोपा में, data preparation and computer software, general electronics या डेटा एंट्री ऑपरेटर, ठीक है है तो आप रेडियो ऑपरेटर में अप्लाई कर सकते हैं। या अगर आपने ट्वेल्थ जो है आपका मान लीजिए ट्रेड इसमें मेंशन ना हो, तो आपने अगर ट्वेल्थ फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ से पास आउट किया है साठ परसेंट मार्क्स के साथ, तो भी आप इसमें एलिजिबल हैं। तो आज हम लोग इसका फॉर्म ऑनलाइन कैसे आप फिल कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से, उसको देखेंगे स्टेप बाय स्टेप, जिससे आप आसानी से अपना फॉर्म फिलअप कर पाएँ और इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करके आप आसानी से तैयारी कर पाएँ। इस वैकेंसी की पूरी डिटेल, इसका सिलेबस क्या है, कैसे आएगा, कितने क्वेश्चंस आएंगे, कितना कितनी देर का एग्जाम होगा, उस पर ऑलरेडी हमने एक डिटेल में वीडियो बना दिया है। और सिलेबस पे, एग्जाम पैटर्न पे एक और डिटेल वीडियो आपको मिल जाएगा। बट अभी फॉर्म पहले आप लोग फिलअप कर लीजिए, क्योंकि इसमें जो लास्ट डेट है फॉर्म भरने की, वो आप यहाँ देख सकते हैं कि 20 अगस्त से फॉर्म स्टार्ट हो चुका है, इसका 19 सितंबर लास्ट डेट है। तो 19 सितंबर से पहले पहले आपको फॉर्म फिलअप कर लेना है। तो चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा। और भी वैकेंसीज आई हुई हैं, डीआरडीओ सितंबर 10 में बहुत ज़्यादा वैकेंसी आई, आप उसमें भी एलिजिबल हैं तो 3 सितंबर के बाद अप्लाई कीजिएगा। साथ ही आईटीआई की पढ़ाई भी इस चैनल पे होती रहती है, तो आप अगर सब्सक्राइब किए रहेंगे तो सारी अपडेट इन्फॉर्मेशन के साथ साथ पढ़ाई भी आपको मिलती रहेगी। अब यहाँ देखिए, आपको सबसे पहले अगर रजिस्ट्रेशन वाली ये लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप डायरेक्ट भी फिलअप कर सकते हैं। एंड टेलीग्राम पे भी डाल देंगे, tech study ITI Telegram channel पे, वहाँ से भी आप इसको जो है चेकआउट कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको जो फिलअप करना है वो फिलअप करना है अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन। इसमें आपको अपना नाम डालना है, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी। उसके बाद एक ओटीपी आएगा, देन आप आगे प्रोसेस करेंगे। तो सबसे पहले अपना नाम इंटर कर लीजिएगा, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी इंटर कर लेते हैं हम। यहाँ आप जैसे सबमिट करेंगे, इंटर करने के बाद आएगा योर वेरिफिकेशन कोड जो है 10 मिनट के लिए वैलिड है, वो आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों पे आ चुका है। तो उसको यहाँ पे क्या करेंगे, उस कोड को इंटर कर लेते हैं, ठीक है, ओपन कर लेते हैं। ये हो गया ओटीपी सबमिट करने के बाद। अब आपको यहाँ पे अपनी आइडेंटिटी डिटेल डालनी है, तो यहाँ पे आप आइडेंटिटी डिटेल अपना चूज कर लीजिए एंड उस चीज़ का नंबर आपको यहाँ पे फिल करना होगा। सपोज करिए आपने आधार चूज किया तो आधार नंबर यहाँ पे आपको जो है अपना इंटर करना होगा। जो भी आपका आधार नंबर हो वो आप यहाँ पे इंटर कर लीजिएगा, ठीक है। उसके नीचे आधार नंबर इंटर करने के बाद आपसे एडिशनल इन्फॉर्मेशन में आपकी डेट ऑफ बर्थ पूछेगा, आप उसको जैसे डालेंगे एज ऑटोमेटिकली आपकी आ जाएगी। फादर्स नेम आपको डालना है, मदर्स नेम, शरीर पर कोई आपके अस्थायी चिन्ह हो, कोई तिल हो, कोई आपका कट का निशान हो, उसको डालना है। देन आपको जेंडर चूज़ करना है, मैरिटल स्टेटस चूज़ करना है, कैटेगरी चूज़ करनी है, ठीक है, रिलीजन एंड कैटेगरी। इसके बाद आपको यहाँ पे कुछ अगर फिजिकली हैंडीकैप्ड है तो यस करिएगा, अदरवाइज नो करना है। इन सब चीज़ों करने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट कर लेना है, ठीक है। इंटर कर लेते हैं सारी डिटेल।
फिर से जैसे आपने सारी डिटेल ऊपर की इंटर कर ली, अब आपको क्या करना है, सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप सेव एंड नेक्स्ट करेंगे, अब यहाँ पे आपसे एड्रेस डिटेल पूछी जाएगी। एड्रेस डिटेल के बाद अदर डिटेल है, देन अदर डिटेल के बाद क्वालिफिकेशन है, फिर वर्क एक्सपीरियंस पूछा जाएगा, फिर सर्टिफिकेट एंड डॉक्यूमेंटेशन, फिर क्राइटेरिया सेलेक्ट करना। इतने स्टेप्स हैं, ठीक है। तो एक एक स्टेप इसीलिए हम लोग कर रहे हैं। एड्रेस में आप क्या करिए, जो परमानेंट एड्रेस है उसको फिल कर लीजिए एंड नीचे आपका जो है यहाँ पे सेम एज परमानेंट एड्रेस पे टिक कर देंगे तो आपका दोनों एड्रेस सेम हो जाएगा। अगर दोनों अलग अलग है तो आप दोनों अलग अलग इंटर करिएगा। इसको इंटर कर लेते हैं यहाँ पे। ये इंटर करने के बाद फिर से आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर लेंगे, कंप्लीट डिटेल। अब यहाँ पे आएगा क्या आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है तो नो कर दीजिएगा, अगर है तो यस करिएगा। फिजिकल स्टैंडर्ड में देखिए हाइट जो मांगी गई आ, मेल कैंडिडेट में 167 एंड फीमेल में 155 आई थिंक मांगी गई। आप लोग एक बार नोटिफिकेशन चेक कर लीजिएगा। तो जो आपका हाइट हो, जो आपकी चेस्ट का साइज हो एंड जो आपका वेट हो, वो चीज़ आपको यहाँ पे इंटर कर देनी है। इंटर करने के बाद नीचे आप देखेंगे ब्लैक लिस्ट डिक्लेरेशन है, तो यहाँ पे आप नो कर दीजिएगा। क्रिमिनल केस अगर कोई पेंडिंग है तभी यस करिएगा, अदरवाइज नो करके आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सेव एंड नेक्स्ट पे आएंगे, अब आपसे क्वालिफिकेशन डिटेल पूछा जाएगा। अब देखिए क्वालिफिकेशन डिटेल में क्या है, जो भी चीज़ें आप करेंगे उनको ऐड करना है, ठीक। तो अगर आप टेंथ प्लस आईटीआई से अगर यहाँ पे भर रहे हैं फॉर्म, तो आप यहाँ पे टेंथ की डिटेल चूज करिएगा, उसका सर्टिफिकेट नंबर डालिएगा, year, passing year, state board का नाम यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा और उसको ऐड कर दीजिएगा। ऐड करने के बाद सेम फिर ऐसा ही ब्लैंक ओपन होगा, उसमें आप अपना आईटीआई का डिटेल इंटर करिएगा और उसको भी ऐड कर दीजिएगा। अगर आप ट्वेल्थ बेसिस पे अप्लाई कर रहे हैं, डायरेक्ट आप यहाँ पे क्या करेंगे, ट्वेल्थ चूज करेंगे। बट अगर आप आईटीआई बेसिस पे कर रहे हैं, पहले आप ये चूज करेंगे ऊपर का पोर्शन एसएससी, मैट्रिक या हाई स्कूल। उसके बाद आप नीचे देखेंगे इसमें एक आईटीआई का ऑप्शन आएगा, फिर आप आईटीआई चूज करेंगे, ठीक। इस तरह से फॉर्म फिलअप करना। चलिए पहले हाई स्कूल कर लेते हैं। यहाँ पे हाई स्कूल का आपको यहाँ सर्टिफिकेट नंबर डाल देना है, ठीक है। जो आपका सर्टिफिकेट नंबर हो वो आप यहाँ पे डाल दीजिएगा। इसके बाद आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, स्टेट सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ पे। ईयर आपने कब पास किया हाई स्कूल, वो आपको सेलेक्ट करना है यहाँ पे, ठीक। उसके बाद बोर्ड या यूनिवर्सिटी, तो यहाँ पे स्टेट बोर्ड सेलेक्ट करिएगा। ऐड पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, आपका देखेंगे यहाँ पे ये ऐड हो जाएगा आपका हाई स्कूल का डिटेल, ठीक। अब यहाँ पे अगला आपको क्या चूज करना है, आईटीआई। सर्टिफिकेट नंबर जो आपका है, अगर नहीं मिलता आपको सर्टिफिकेट नंबर तो अपना आप रोल नंबर जो है वो डाल दीजिएगा, जो रोल नंबर आपका रहता है, ठीक, जिससे आसानी हो। ईयर आपने कब पास किया वो चीज़ आपको डाल देनी है यहाँ पे। इसके बाद स्टेट आपको अपना सेलेक्ट कर देना, किस स्टेट से आप पास हुए। अब यहाँ पे जब बोर्ड आपसे पूछेगा ना, तो बोर्ड इसमें बहुत सारे आएंगे जो कि आपको इसमें फिर समझ नहीं आएगा आईटीआई के लिए हम बोर्ड कौन सा इसमें डालें, ठीक है। तो वो चीज़ें उतनी मैटर भी नहीं करेंगे क्योंकि आप आईटीआई ऑल इंडिया में लोग आई एनसीवीटी से ही किए हैं।
तो इसमें आप क्या करिएगा कि अगर वो नहीं मिल रहा है आपको तो आप सबसे नीचे आइएगा एंड यहाँ पे अदर्स है या यहाँ पे उत्तर प्रदेश है, वही आप डाल दीजिएगा, ठीक है। या कोशिश करिए अदर्स डाल दीजिएगा एंड अदर्स डाल के इसको ऐड कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे बोर्ड आपका शो नहीं हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे आईटीआई एंड आपका ये दोनों ऐड हो गया। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, अगर आप सेवारत हैं तो यस करिएगा एंड उसको सेव करना है, अगर नहीं है तो आप सेव एंड नेक्स्ट पे चले जाइएगा। अब यहाँ पे देखेंगे फ़ोटो, सिग्नेचर, ठीक है, टेंथ का सर्टिफिकेट, आईटीआई का सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है। देन आपको डिक्लेरेशन पे क्लिक करके सेव एंड नेक्स्ट करना है। सभी डॉक्यूमेंट जेपीजी फॉर्मेट में 100 केबी के अंदर आपको रखने होंगे। चारों डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद यहाँ पे टिक किया हमने I do hereby declare पे एंड सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। जैसे आप करेंगे डॉक्यूमेंट आपका अपलोड हो गया। अब आपको यहाँ पे पोस्ट सेलेक्ट करनी है, तो पोस्ट आप देख लीजिएगा आप रेडियो ऑपरेटर पे अप्लाई कर रहे हैं या रेडियो मैकेनिक पे। देखिए रेडियो ऑपरेटर का सिलेक्शन प्रोसेस थोड़ा लंबा है, रेडियो मैकेनिक का कम है। तो जिसके लिए भी आप अप्लाई कर रहे हैं उस पर आप क्लिक कर लीजिएगा एंड आपका ट्रेड एलिजिबल है तभी आप कर भी पाएंगे। अब यहाँ देखिए नीचे लिखा हुआ है कि मैट्रिकुलेशन एंड आईटीआई अगर आपके पास है किन किन ट्रेड में, तब आप इलेक्ट्रीशियन हो, फिटर हो, तब भी आप रेडियो मैकेनिक में अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा यस कि आपके पास ये क्वालिफिकेशन जो है ये वाली इंटरमीडिएट वाली है एंड ये आईटीआई वाली है, तो आप इसको यस करिएगा अगर आप आईटीआई पास हैं। अगर आपने पीसीएम से इंटरमीडिएट किया है तो आप इसको सेलेक्ट करेंगे। नीचे है कि आप as a compassionate appointment apply कर रहे हैं तो इसको आप नो कर दीजिएगा, ठीक है। देन फिजिकल स्टैंडर्ड फिर से आपसे यहाँ पूछा जाएगा, तो आप यहाँ क्या करेंगे, जनरल कैटेगरी कैंडिडेट आप सेलेक्ट करेंगे। नीचे जो है ये सब सिक्किम, मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम के लिए है, तो आप इसको सेलेक्ट कीजिएगा एंड इसके साथ आपका जो है यहाँ पे आ गया सेव एंड नेक्स्ट आप कर देंगे। फिर से जैसे सेव एंड नेक्स्ट करेंगे आप देखेंगे सारी चीज़ें ओपन हो गई। अब यहाँ पे हो गया डेट आ गया, यहाँ प्लेस आपको टाइप कर देना है, ठीक। प्लेस मान लीजिए मैं टाइप कर देता हूँ अयोध्या, प्लेस हो गया। यहाँ पे सेंटर प्रेफरेंस आपको देना है, आप कहाँ चाहते हैं सेंटर, जितने सेंटर इसमें से आप कहाँ चाहते हैं वो आपको अपने अकॉर्डिंग दे देना है। तो हम मान लीजिए यहाँ पे चाहते हैं दिल्ली, हमने दे दिया दिल्ली, ठीक है। फीस है टोटल एक सौ सैंतालीस रुपये। अगर आप S C S T candidate हैं तो आपको टोटल सैंतालीस रुपये बीस पैसे पे करने रहेंगे। अब आप फीस कैसे पे कर सकते हैं, H D F C bank के पेज से आप कर सकते हैं, पेमेंट गेटवे से। तो आप चाहें तो इसको सेलेक्ट करके आगे अपना पेमेंट कर सकते हैं। फॉर्म आपका यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। जैसे यहाँ आप आई here by declare पे क्लिक करेंगे, देन आप पे नाउ पे क्लिक कर दीजिएगा। एग्री एंड पे पे आपको क्लिक करना है। अब इस तरह का आपके सामने एक पेमेंट पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। सिंपली आपको यहाँ पे अपना कार्ड नंबर एंटर करना है, एक्सपायरी डेट, उसका सीवीवी, ये सब एंटर करना है। अगर आप इससे नहीं कर पा रहे हैं, आप चाहते हैं डेबिट कार्ड से करना, उससे भी कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से कर सकते हैं, पेटीएम वॉलेट से कर सकते हैं, जहाँ से आपको सूटेबल हो आप वहाँ से आसानी से अपना पेमेंट जो है कर सकते हैं। पेमेंट कर देने के बाद आपका फॉर्म जो है फाइनल अप्लाई हो जाएगा, उसका आप प्रिंट आउट करके रख लीजिएगा। यहाँ पे हम इस पोर्शन पे स्टॉप करेंगे वीडियो, क्योंकि सिंपल है, आप पेमेंट कर लेंगे, बट तब भी अगर आपको दिक्कत आ रही है तो फिर किसी कैंडिडेट का फॉर्म भरते हुए हमें वीडियो बनाना होगा, क्योंकि ये जस्ट हमने एक सैंपल के लिए फॉर्म भरा था जिससे आप लोग अपना फॉर्म अप्लाई कर पाएँ। तो यहाँ पे मैं इस पोर्शन पे इस चीज़ को कैंसिल करूँगा, आप लोग ज़रूर कर लेंगे, बहुत ही आसान है पेमेंट कर लेना। इसको हम कैंसिल ट्रांजेक्शन कर देते हैं, ठीक है। आप लोग जो है आसानी से कर दीजिएगा। यहाँ पे देखिए जब आप पे कर देंगे ना फीस, तो जो अनपेड आ रहा है ना यहाँ पे पेड लिख के आएगा, ठीक है। एंड जब पेड लिख के आएगा उसके बाद आप आसानी से इसका क्या करेंगे, प्रिंट आउट ले लेंगे। पूरा ये आपका फॉर्म है, इसका प्रिंट आउट आप रख लेंगे आसानी से। यही आपका कंप्लीट डिटेल होगा। बाद में इसका एडमिट कार्ड और सब जारी किया जाएगा तो आप इसको डाउनलोड कर पाएंगे। उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। आप लोग ज़रूर अप्लाई कीजिए अगर आप एलिजिबल हैं तो। वैकेंसी बहुत अच्छी है, अपॉर्चुनिटी काफ़ी अच्छी है। Thank you very much. मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में। तब तक आप सभी लोग बने रहिएगा चैनल पे।